नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों अगर आपके पास Xiaomi का Redmi 7E का device है तो दोस्तों Xiaomi की 7E device के अपर देशाद है Global Stable and Indian Stable update rolling out होना स्टार्ट हो चुका है तो दोस्तों Indian Stable users को देशादे 11.0.1.0 का Stable update rolling out होना स्टार्ट हो चुका ह और दोस्तों इस फर्स टब्लेट के बाद Redmi 7E device के अंदर काफी बड़े चेंजल लग फीचरस देखने को मिल चुका है तो दोस्तों आगर क्विपास Redmi 7E या फिर Xiaomi का कौन सा भी डिवाइस है तो इस वीडियो को शुरू से लेका और लास तक जरू देखते रहे हैं ताकि आ दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि Xiaomi के अलमोस्त सभी डिवाइस का अंदर MIW 11 का Global Stable and Indian Stable अपडेर रोलिंग आट होना स्टार्ट होच चुका है बस यह आपर Redmi 7E डिवाइस बाइक ही था तो दोस्तों आपर देखते रेडमी 7E डिवाइस को MIW 11 का यह पर Stable अपडेर मिलना स्टार्ट होच चुका है अगर आप यह आपर इंडियो यूदर्स को भी अपडेर मिलना स्टार्ट होच चुका है अगर आपके अपर लिंक चाहिए तो मैं आपको नीचे डेस्क्रिप्चन में लिंक डाल दूगा वहां से पाराम से अपर ओटी लिंक से अपडेर डाउनलोड कर सकते हैं उसके अपर इंस्टाल भी कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे क मैंने अपनी device के अंदर MIU 11.0.1.0 का स्टेबल अपनी इंस्टोल करके रखा है और साती नीची के दर्ब से देस्टा एंड्रोइड सेकुर्टी पैच लिवल जो की एक नॉबर का लेटिस एंड्रोइड सेकुर्टी पैच लिवल इसी डेमी 7 डेश्के अंदर देखने को मल चुक है जो दोस्ता सबसे पहले देशादी आपर कंप्रेसियों डिजैन मतलब की आपको पता होगा कि रेड्मी 7E डिवेसे का अंदर डार्क मोड को फीचर से आपको पहले से देखने को मल जाता है लेकिन नोटिफिकेशन पैनल में देशादे जो डार्क मोड का फीचर से मतलब की शॉटकट से अड़ हो चुका है जैसे कि आपर देशादे वन क्लिक के अंदर आपको डार्क मोड इनेबल हो जागा है पूरे इस सिस्टेम के लिए मतलब की जो डार्क मोड का फीचर से आपर और भी बेटर देखने को मल चुका है उसके बात करेंगे और भी कुछ आपको मिल चुका है स्क्रीन कास्टिंग का फीचर जिसके अपना डिस्प्ले मतलब की डिस्प्ले फोटो से वीडियो से स्मार्ट यूपर वायरलेस करेंट कर सकते हैं और भी कुछ फीचर से अपको नेक्स्ट अब्रेट के बाद देखने को मिल जाएगा उसके बात है तो दोस्तों की युजर इंटरफेस में देशाथे काफी बाड़ा चेंज़ेस देखने को मिल चुका है जैसे के कुछ आपर युटिलिटी पॉइंट हो चुका है एंड शॉटकर्स देसके मतलब ही जो आप्लिकेशन के शॉटकर से और भी एपर एड़ हो चुका है और अपर चैस करना है मतलब अगर उसको एडिट करना है तो अपने मर्जी से अपर शॉटकर्स भी एड़ कर सकते हैं तो इसके बाद हम बात करें गवर भी कुछ इंफॉटेंग्स के बार में जो कि आपको सेटिंग्स का अदर देखने को मिल जाता है तो दोस्तों सेटिंग को अपन करने बाद सबसे पहले युए में देशादे काफी बाड़ आपको चैंजिस देखने को मिल चुका है मतलब है जो सेटिंग के फॉंक्शन से वे पर थोड़े बूत यह पर चैंजिस किया गए और साथिन दोस्तों जो सेटिंग्स के आइकॉन्स भी आपको मुल जाते दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिस के अंदर आपको कौन को से चैंजी लोग फीचर्स देखने को मिल चुका है तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करने आपर वायरलेस कनेक्शन मतलब की कनेक्शन और शेरिंग तो दोस्तों अगर अपकी घर में स्मार्ट टीवी तो स्मार् इसके बात करेंगे नेख्टी आपको डिस्प्ले के अंदर देखने को मिल चुका है मतलब कि कलओ स्कीं के युए में काफी बड़ा चैंजित देखने को मल लुके हैं को डिसप्रास करना है अंदर को डार्ला को जो के देखने को मल जाता लेकिन इस डार्लोच मोड मुख吗 आप आसने से कस्टमाइज कर सकते हैं मतलिक उसको यह पर शेडूल रख सकते हैं उसके बात करेंगा और भी कुछ चूटी बोटे चिंजलों फीचिस के बार में जो की सेटीज के अंदर दे सकते हैं आपको आपको 3-3 ओप्शन देखने को मल जाता है से फब्लेसे अगर आपको आप्लीकेशन का नोटिकेशन लॉक्स क्रेंज में चाहिए तो लॉक्स क्रेंड रिसिव कर सकते उसके पसाथ आपको फ्लोटीव नोटिकेशन मतलब कि अपरकी तरसलिए व Élी कर सकते शिर Ama दोस्तों और वह एक फीचर से मतलब भी नोटिफिकेशन का स्टाइल अगर पो चेंज करना तो चेंज कर सकते हैं तो नोटिफिकेशन का फीचर इनेबल नहीं हो चुके अगर आपको फिर भी एप ड्रावर इनेबल करना है तो मैं आपको ऊपर यह पर आपकेशन उपन करेंगे तो दोस्ते उसके पर एकसस करने बाद आप उसके पर पेज को एकसस कर सकते हैं लेकिन रिसेंट अप्लिकेशन में मतलब की बैगरा इनेबल कर सकते हैं तो बस यहीं फीचर आपको एड़ हो चुक है होम स्क्रीन के अंदर उसका बात करेंगे कुछ और भी फीचर के बार में तो सबसे पहले हम बात करेंगे बैट्रे एन परफॉर्मस के अंदर तो काफि सरे लोगों को लगा था कि अल्टेमेट पावर सही म आपको Android 10 मिल जागा तो 11.1 सरीस के बाद सभी डिवासिस का अंदर अल्ट्रा पावर सभी मोड का फीचर भी देखने को मल जाएगा उसके बाद और भी कुछ चोटी मोटे चेंजे से मतलब की फीचर तो नहीं लेकिन यूए के अंदर चेंजेस देखने को मल चुका है जैसे क पो गें крут Records क्र सकते हैं उसके नीचे दें सर्less अगर जो फीचर से QQ WhatsApp वीच्ट को करता है अरत निचे के तरफ सेग्स सकते हैं कि लिच्ट है मतलब यूट्प चलते वग् प्रप्स देना यह फिर किसी बी लिए छोट मोटे चेटिड elog feature देखसए और भी कुछ नेच्स अबड़ल इसके बाद सेब में जह हुआ सबस्वह खिरंगे को mags लोग सब्स andaक उपन करके देखेंगे तो डिए देखने को मल चुका है명 अबर देसे था Mio Alien को स्ट्राल करने बाए तो काफे सरी डिवसे का अंदर मी शेर उसके बाद प्रिंटिक फीचर से सकाइकलर रिप्लिस्मेंट के फीचर से लेकिन रेडमी 7 डिवसे के अंदर अब देखने को नहीं मिला तो प्ले स्टोर में जाने बाद मी कैलकुलेटर को यह पर अपडेट कर लिजे उसके बाद करने के टॉप की तरफ सब को जो मी कैलकुलेटर में प्यपी मोड एनेबल हो चुका है मतलब कि फ्लोटी विंडोस का जो फीचर से फानली मी कैलकुलेटर का अंदर इनेबल हो चुका है इसी रेडमी 7 डिवसे के अंदर और वैसे दोस्ता अलफा टेस्ट ही में जो फीचर से पहले से देखने को मल चुका था लेकिन स्टेबल अब्लेट के बाद सभी लोगों को भी जो फीचर देखने को मल चुका हैं उसके बात करने के नेशुटी फीचर के बार में अधर देखने को मल चुका हैं अगर और उसको अपन करेंगे तो आपको computerized view देखने को मल जागा मतलग भी mobile view एंड computer view दोने वीव देखने को मल जागा इसका बद अब बात करेंगे और भी कुछ चोटी मूटी टूली बाक्स को इनेबल कर लीजे तो यूज टास्क टूली बाक्स को इनेबल करेंगे बाद इस प्रकार से सारक सारे टास्क यहाँ पर reminder सेट कर सकते उसी डिस्प्ले के अंदर तो दोस्तों बस आपको यह चूटी मोटी चेंजेश देखने को मल चुक है